संजराउत के जेल जाने के बाद में महारास्ट के मुख्यमंत्री एकनाश शिंदे ने राउत पर तंज कस्ते विए बड़ा प्रहार किया है दरसल एकनाश शिंदे ने कहा है कि अब महारास्ट में काफी हद तक शांती है क्योंकि रोज सुबह 8 बजे बजने वाला लाओड स्पीकर पूरी तरीके से बंद हो चुका है आपको बता दें कि एकनाश शिंदे ने ये बात राउत के बड़बोले बयानों को लेकर के कही है संजा राउत रोज सुबह उठकर के ऐसे बयान दे देते थे कि महारास्ट की राजनेतिक गलियारों का पारा घर्म हो जाता था लेकिन संजा राउत की ग्रफतारी के बाद में महारास्ट में शांती है एकनाश शिंदे ने कारकरताओं को संबोदित करते हुए कहा कि क्या अब आप लोगों को सुबह सुबह लाउड स्पीकर की आवाज सुनाई देती है नहीं सुनाई देती क्योंकि अब वो पूरी तरीके से बंद हो चुका है थप पड़ा है वहीं दूसरी तरफ उद्दफ ठाकरे और शिपसेना भारती जनिता पार्टी को गिरने में लगे हुए हैं संजा राउड की ग्रफतारी को लेकर के राउड के खिलाप में इनफोर्स्मेंट डिरेक्टरेट की कारवाई के विरोध में शिपसेना नेताओं और कारकरताओं ने महरास्ट के कई अलाकों में जोरदार विरोध प्रदर्शन किया शिपसेना नेता सुधाकर बढगुजा ने कहा कि इनफोर्स्मेंट डिरेक्टरेट का इस्तेमाल कर संजा राउड के खिलाप में एक बहुत बड़ी और भयानक साजिश रची गई है और इसके पीछे भारती जनता पार्टी ही है चाहे कितनी भी आपदाएं क्यों नहाएं उन पर गर्व है क्योंकि वो किसी के दवाब में आगे नहीं जुके यानि कि आपको बता होगा जो संजराउत ही कह रहे थे रहा कि उन्हें भी ओफर दिया गया था एकना शिंदे गुट में शामिल होने का इडी की धंक्या बिदी गई थी लेकिन वो किसी के सामने भी जु उन्हें उनके उपर बहुत ही जादा गर्व है तो गोल मिला करके अब संजराउत के खिलाप में एकना शिंदे गुट जो है तंजकस्ता हुआ दिखाई दे रहा है दरसल संजराउत को लेकर के वो कह रहे हैं कि अब महारास्ट में जो सुबह सुबह लाड़ स्पीकर बचत पूरी तरीके से बंद हो गया है वह राल जो एकना शिंदे गुट की तरफ से संजराउत पर और शिवसेना पर जो तीका प्रहार किया गया है उद्वठाकरी गुट की शिवसेना पर इस पर आपकी जो भी राह है हमें कॉमेंट करके ज़रू बताएं जल्ब लूँगा किस